Rose tree दो चार और।
दोस्तों, आपको यहाँ तस्वीर में एक पेड़ दिखाई दे रहा होगा। पेड़ का जो तना है मोटा सा, वो दिखाई दे रहा होगा। यह तस्वीर ली गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा चौथी की पुस्तक आसपास के पाठ 19 से। तो जरा ध्यान से देखिए इस पेड़ को। चित्र में देखो, कैसे पेड़ के चारों तरफ़ की ज़मीन सीमेंट से पक्की की गई है। इसे बारिश का पानी कैसे मिलेगा? सोचिए दोस्तों, किस तरह से यहाँ पर जो पेड़ है, जो उसका तना है, जहाँ ज़मीन के अंदर है, उस जगह से किस तरह से आसपास की ज़मीन जो है उसे पक्का किया हुआ है सीमेंट से। तो जो पानी है, जब पेड़ में जाता होगा तो मिट्टी जो है उसे सोख नहीं पाती होगी, क्योंकि सीमेंट जो है वो पानी नहीं सोख पाता। सिर्फ़ मिट्टी वाला जो एरिया होता है वही, वहीं पर पानी जाकर वहीं सोख पाता होगा वो एरिया पानी। लेकिन बाकी जगह बारिश का पानी जो है वो नहीं सोख पाता होगा, ये क्योंकि आसपास तो सीमेंट है। तो आपको क्या लगता है, क्या इस सीमेंट से पेड़ को कोई नुकसान होगा? सोचिए तो, क्या इस सीमेंट से पेड़ को कोई नुकसान होगा? एक तो यह पेड़ रहा, इसके अलावा देखिए यहाँ पर भी पेड़ के आसपास रोड है पूरा और मिट्टी नहीं है। इस तस्वीर में भी देखिए कि पेड़ के आसपास मिट्टी की जगह सारी सीमेंट मौजूद है। तो आपको क्या लगता है, क्या इस सीमेंट से पेड़ को कोई नुकसान होगा? जितने भी पेड़ यहाँ मौजूद है, सीमेंट की वजह से उन्हें कोई नुकसान होगा? दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम पेड़ पौधों में पानी डालते हैं तो उनकी जड़ों के आसपास जो ज़मीन के अंदर उनका हिस्सा होता है वो पूरा मिट्टी से कवर्ड होता है। तो जब हम पानी डालते हैं तो जो मिट्टी होती है मौजूद वो पानी को सोख लेती है, जिस कारण से पेड़ की जड़ों को पानी मिलता है ज़मीन के नीचे से, मिट्टी की मदद से। लेकिन जो सीमेंट होता है वो पानी नहीं सोख पाता और जहां जहां पेड़ के आसपास सीमेंट होता है उस इलाके में पानी जो है वो मिट्टी के अंदर नहीं जा पाता, सीमेंट क्योंकि पानी नहीं सोख पाता, जिस कारण से पेड़ की जड़ों को कम पानी मिलता है और वो कमजोर हो जाते हैं। तो सोचिए कि सीमेंट से पेड़ पौधों को आखिर कितना नुकसान होता है। जब पेड़ पौधों की जड़ों के आसपास का जो पूरा एरिया होता है, अगर हम उसे सीमेंट से ढक देते हैं तो उन्हें पानी नहीं मिल पाता है ढंग से, जिस कारण वो कमजोर हो जाते हैं, क्योंकि पेड़ पौधे बड़े तो पानी की वजह से ही होते हैं ना। तो दोस्तों, हमने क्या देखा? हमने देखा सीमेंट से पेड़ों को क्या नुकसान पहुँच रहा है। Harm caused by cement to trees. आप भी अपने आसपास देखिएगा कि आपके आसपास भी क्या कोई ऐसे पेड़ पौधे हैं जिनके आसपास का जो पूरा एरिया है उसे सीमेंट से कवर कर दिया गया हो, उन्हें पानी क्या आसानी से मिल पाता है? क्या उन पेड़ों को पानी की जरूरत नहीं? तो क्या पेड़ पौधों के आसपास के इलाके को सीमेंट से ढक देना पेड़ पौधों के लिए सही है? और क्या ये चीज हमारे लिए सही है? क्योंकि सोचिए, अगर पेड़ पौधों को पानी नहीं मिलेगा, अगर वो ढंग से नहीं उग पाएँगे तो हमें कितने नुकसान होंगे।